हेलो प्यारे मित्रों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल anoop study में। दोस्तों आज की वीडियो में हम लोग पढ़ेंगे किरचॉफ का नियम और व्हीटस्टोन सेतु का नियम। ये जो दोनों नियम हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो इस नियम को आप लोग समझने के लिए, अच्छी तरीके से जानने के लिए क्या करिएगा, वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। ठीक है, देखिए इसमें हम लोग पूरे इसके प्रिंसिपल को नहीं समझना है, क्योंकि हम हमें वनडे एग्जाम की तैयारी, मतलब एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं हम लोग Polytechnic Entrance की, तो हमसे कोई उसका थ्योरी या उसको ये नहीं पूछेगा कि सिद्ध करके दिखाइए। ठीक है, लेकिन मैं फिर भी बता दूंगा, ठीक है, क्योंकि ये जो आप पढ़, पढ़, इंटरमीडिएट के फिजिक्स में पढ़ चुके होंगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग शुरू करते हैं किरचॉफ का नियम। किरचॉफ का नियम, किरचॉफ का नियम। ठीक है, तो देखिए जैसे हम लोग का जो सरल परिपथ होता है, ठीक है, सरल परिपथों के लिए हम लोग ओम के नियम का प्रयोग कर लेते हैं। ठीक है, ओम का नियम क्या होता है, V बराबर I इंटू आर। तो सरल परिपथों में हमें धारा, वोल्टेज या जिसका भी मान निकालना होता है तो हम निकाल लेते हैं किसके, ओम के नियम से। लेकिन जब जटिल परिपथ आ जाते हैं तो उसके लिए हमें उपयोग करना पड़ता है किरचॉफ के नियम का। ठीक है, किरचॉफ के समीकरणों का यूज करना पड़ता है। तो किरचॉफ ने धारा से संबंधित दो नियम दिए थे। कितने नियम दिए थे? दो नियम। ठीक है, उनका पहला नियम जो था, पहला नियम कहते हैं संधि का नियम, संधि का नियम या नाम आए आपका धारा का नियम, धारा का नियम। ठीक है, या आपका यही इतना ही नाम समझिए, संधि का नियम या धारा का नियम। ये किस ऐसा नाम आए तो समझिए कि ये किरचॉफ का नियम है। ठीक है, किसका नियम है? किरचॉफ का नियम। और किरचॉफ का पहला ही नियम है संधि का नियम या धारा नियम। ठीक है, इसमें क्या बताया था उन्होंने कि देखिए, बताया था उन्होंने कि किसी संधि पे, किसी जंक्शन पे मिलने वाली समस्त धाराओं का जो बीजगणितीय योग होता है शून्य होता है। कहने का मतलब समझिएगा, जैसे ये वायर है हमारा, ठीक है, ये वायर है, इसमें क्या हो रही है, करंट फ्लो हो रही है। ठीक है, अब क्या किए कि हम यहाँ से क्या किए कि इसमें से हम यहीं से तार जोड़ के एक इधर तार लेकर चले गए, एक इधर लेकर आ गए, एक इधर लेकर आ गए। ठीक है, मान लीजिए इधर से भी एक धारा, इधर मान लीजिए आई वन धारा जा रही थी, इधर से एक और धारा आ रही है आई टू। ठीक है, इधर से धारा निकल रही है I three बाहर निकल रही है, इधर से आई फोर क्या हो रही है, बाहर निकल रही है, और इधर से आई फाइव बाहर निकल रही है। तो ये एक जंक्शन बनाना, यहाँ पे एक जंक्शन बन गया, संधि हो गया। तो देखिए इन्होंने कहा था इस नियम में कि किसी संधि पे मिलने वाली समस्त धाराओं का जो बीजगणितीय योग हो, योग होता है वो शून्य होता है। अर्थात जो समेशन आई होता है, Summation I equal to क्या होता है? ज़ीरो होता है। अर्थात कहने का मतलब कि संधि पे जितनी धाराएँ आ रही होंगी वो बराबर होंगी किसके? संधि से जाने वाली धाराओं के। यानी जितनी धारा इस संधि पे आ रही होगी, जैसे I one जा रही है संधि की ओर, आई टू भी आ रही है किसकी ओर? संधि की ओर, ठीक है। और संधि से धाराएँ कितनी निकल रही हैं, जैसे I three निकल रहा है, आई फोर निकल रहा है, आई फाइव निकल रहा है, ये धाराएँ क्या हो रही है? निकल रही हैं। जैसे मान लीजिए आई टू ही क्या हो रही है? निकल रही हो, ये जो आई फोर है ये क्या हो रही है? संधि की तरफ जा रही हो। तो संधि की तरफ जाने वाली धाराओं का योग, यानी I one जा रही है संधि की तरफ और आई फोर जा रही है संधि की तरफ, तो इनका जो योग होगा इस संधि से निकलने वाली धाराओं के योग के क्या होगा? बराबर होगा। यही जो होता है हमारा बताता है किरचॉफ का पहला नियम, जिसे संधि का नियम या धारा का नियम कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ से हम कह सकते हैं, जैसे समेशन आई को हम ऐसे लिख सकते हैं कि जितने भी संधि पे मिलने वाली धाराओं का बीजगणित योग शून्य होता है, ठीक है। तो कैसे, जैसे आई है, समेशन आई है, तो इसमें कितनी धाराएँ हैं? I one, I two, I three, I four, I five, पांच धाराएं हैं ना। तो क्या होगा? I one, ठीक है। अब देखिए बात याद रखिएगा कि जो संधि की तरफ आएंगी, जो संधि की तरफ आएंगी धाराएं, उनको पॉजिटिव में लेना है। किस में लेना है? पॉजिटिव में। और जो संधि से दूर जा रही होंगी उसको किस में लेना है? निगेटिव में, ठीक है। तो I one तो हमारी जा रही है संधि की तरफ, तो ये पॉजिटिव में होगी। आई टू क्या हो रही है? संधि से दूर जा रही है ना, तो ये माइनस में होगी। क्या होगी? माइनस में आई टू, ठीक है। I three भी क्या हो रही है? संधि से दूर जा रही है, तो ये क्या होगा? I three होगा, I three. अब आई फोर जो है संधि की तरफ आ रही है ना, तो ये इसको प्लस में लेंगे आई फोर, और ये आई फाइव क्या हो रहा है? संधि से दूर जा रहा है, तो इसको क्या लेंगे? माइनस में आई फाइव, बराबर क्या होगा? जीरो होगा। क्या होगा? जीरो होगा। तो यहां से हम निकाल सकते हैं, यहां से माइनस वाले को उस साइड पक्षांतर कर देंगे, तो यहां से आपका क्या आ जाएगा? समीकरण आ जाएगा I one plus I four बराबर क्या हो जाएगा? ये सब ये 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 माइनस में है ना, उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा? प्लस में, यानी हो जाएगा I two plus I three plus I five. यही है हमारा क्या? किरचॉफ का प्रथम नियम। यानी जितनी जितनी धाराओं आती हैं, ठीक है, जितनी धाराएं आती हैं संधि की तरफ, उनका योगफल संधि से दूर, संधि से निकलने वाली धाराओं के योगफल के क्या होता है? बराबर है। देखिए I one और आई फोर संधि की तरफ आ रही हैं, तो इनका योगफल और संधि से कितनी धाराएं निकल रही हैं, तो I two, I three, I five, इनका जो योगफल होगा आने वाली धाराओं के योगफल के क्या होगा? दोनों का बराबर। यानी जितनी धारा आती है समझिए उतनी धारा क्या डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है, जिधर जिधर डायरेक्शन में जाना होता है, जितनी धारा आएगी उतनी धारा आपकी चली जाएगी, ठीक है।
तो ये आपसे इस समीकरण को याद रखे रहिएगा, या समझ लीजिए कि जितनी धाराएँ आती हैं उनका जो योगफल होता है, जितनी धाराएँ इस संधि से बाहर निकलेंगी उनका क्या होगा, उनके योगफल के बराबर होगा, या समस्त धाराओं का बीजगणितीय योग क्या होगा, शून्य होगा। जो धाराएँ संधि की तरफ जा रही होंगी उसको पॉजिटिव में लिखेंगे, और जो धारा संधि से दूर जा रही होगी उसको किसमें लिखेंगे, निगेटिव में, बराबर जीरो करके। इस समीकरण से भी आप जो इस पे न्यूमेरिकल आएंगे उसको सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, इस पे न्यूमेरिकल आते हैं तो इसे डायग्राम बन के आई आते हैं। ठीक है, बात समझ में आई है। तो इस जो नियम है इसका आवेश संरक्षण का नियम भी कहते हैं, आवेश संरक्षण का नियम भी कहलाता है। यह नियम है आवेश संरक्षण का नियम, यही है कि जितनी धारा आती है उतनी धाराओं का क्या हो जाता है, बंटवारा भी हो जाता है। ठीक है, तो किरचॉफ का पहला नियम समझ गए आप लोग, क्या है इसे संधि का नियम या धारा का नियम कहते हैं। यानी किसी संधि पे मिलने वाली समस्त धाराओं का बीजगणितीय योग क्या होता है, शून्य होता है। आप इस इक्वेशन या इस इक्वेशन को याद रखिएगा, इसको नोट कर लीजिए, दोनों इक्वेशन को आप लोग नोट कर लीजिए। बात करते हैं हम लोग दूसरे नियम की। ठीक है, दूसरा जो नियम होता है इनका लूप का नियम, उसके लूप का नियम कहते हैं, लूप का नियम या वोल्टेज का नियम कहते हैं। जो किरचॉफ का दूसरा नियम है उसे लूप का नियम, ठीक है, या बंद परिपथ का नियम या वोल्टेज का नियम कहते हैं। इसमें क्या होता है कि उन्होंने बताया था जैसे किसी भी बंद परिपथ में, ठीक है, कोई भी बंद परिपथ हो तो उसमें बहने वाली धारा तथा उसके संगत प्रतिरोध का गुणनफल, ठीक है, लेंगे और उसमें जितने लगे होंगे प्रतिरोध, तो आप ऐसे कह सकते कह देंगे कि किसी बंद परिपथ में बहने वाली धारा तथा उसके संगत लगे प्रतिरोधों का गुणनफल, ठीक है, गुणनफलों का जो योगफल होता है उसमें लगे विद्युत वाहक बलों के योगफल के क्या होता है, बराबर होता है। यानी जितने विद्युत वाहक बल लगे होंगे उनके योगफल के बराबर होता है। अर्थात डायग्राम द्वारा समझिएगा, जैसे एक ये है, यहाँ पे बैटरी लगी है और इसमें एक रेजिस्टेंस लगा हुआ है, ठीक है, इसमें भी एक यहाँ पे बैटरी लगी हुई है और एक रेजिस्टेंस लग रहा है, और यहाँ पे भी क्या है, एक रेजिस्टेंस है, ठीक है। अब इसके कारण मान लीजिए ये E1 है, इसका विद्युत वाहक बल, इसका है E2, ये हमारा R1 resistance है, ये R2 है और ये क्या है, R3 है। इससे हमारी धारा निकल रही है, I1 निकल रही है, ऐसे जो धारा निकल रही है I2 निकल रही है। तो इधर से I1 धारा आएगी, इधर से I2, तो इसमें कौन सी धारा बहेगी, इस वाले, इस वाले तार में कौन सी धारा बहेगी, I1 plus I2, दोनों मिलके बह रही है ना, ठीक है। चलिए, और ऐसे जाएगी ये धारा, फिर यहाँ से क्या होगी, इधर I2 आ जाएगी और इधर I1 चली जाएगी, क्योंकि I1 इधर से निकली थी तो यहाँ से फिर I1 इसमें चली जाएगी, ऐसे I2 निकली आई थी तो इसमें I2 आ जाएगी, ठीक है। तो देखिए लूप का नियम या वोल्टेज का नियम क्यों कहते हैं, क्योंकि ये एक बंद परिपथ है। क्या है, एक बंद परिपथ है। इसको हम सिंबल से डिनोट कर दे ए B C D E F ऐसे है। तो देखिए इसमें दो लूप बन रहा है, एक ये बन रहा है ए बी सी डी बन रहा है और एक सी डी ई एफ बन रहा है, दो लूप बन रहा है ना। तो इन्होंने बताया था कि किसी बंद परिपथ में या किसी लूप में जो बहने वाली धारा है और उसके लगे संगत प्रतिरोधों का जो गुणनफल है, गुणनफल, अब जितने प्रतिरोध लगे होंगे उनके साथ तो धारा का गुणनफल करेंगे ना, धारा से गुणा करेंगे, और जितने एक दो तीन हैं तो सबका क्या करेंगे, योग करेंगे, ठीक है। तो जितने प्रतिरोध लगे हों उस बंद परिपथ में जितने प्रतिरोध लगे होंगे तो उनके साथ जो धारा बह रही है उसका गुणनफलों का योग जो होता है उस बंद परिपथ में लगे समस्त विद्युत वाहक बलों के योगफल के क्या होता है, बराबर होता है। इसको हम लिख सकते हैं ऐसे कि जो समेशन आई इंटू आर होता है बराबर होता है किसके, समेशन ई के, समेशन ई के। इसको शॉर्ट फॉर्म में ये हम लिख सकते हैं इसके किरचॉफ के दूसरे नियम को कि समेशन आई इंटू आर बराबर क्या होता है, समेशन ई। क्या होता है, समेशन ई। मतलब समझिएगा, देखिए इसको मिटा दें हम, देखिए यहाँ पे देखिए जैसे हम पहले इस लूप में निकालें, यानी पहला लूप में निकालें, loop A B C D में, ठीक है। तो देखिए इसके अनुसार चलेंगे, देखिए इसमें I one धारा बह रही है और आई टू, इस, इसमें देखिए इसमें I one और आई टू धारा बह रही है ना, इस लूप में आई, आई टू इधर से आ रही है, फिर I one भी इधर में आ रही, आ रही है इसमें। तो क्या करना है हमें, उस धारा तथा उसके संगत प्रतिरोध, इसमें I one धारा है, प्रतिरोध क्या है आर वन, तो I one into R one, ठीक है। और फिर इसमें एक और प्रतिरोध है ना are to, इसमें कौन सी धारा बह रही है आई टू। अब देखिएगा यहाँ से जो धारा आएगी I one और इधर से आई टू आ रही थी, ये एक दूसरे के विपरीत हो जा रही है ना, इसमें जाएगी तो विपरीत हो जाएगी ना। ये जो I one है यहाँ से इधर जाएगी तो इधर से आई टू आ रही है, इधर से I one जा रही है, तो विपरीत हो गई। तो विपरीत के लिए हम सिंबल माइनस का प्रयोग करते हैं, ठीक है। तो प्लस क्या होगा, प्लस क्या हो जाएगा, minus I two into R two प्रतिरोध, योगफल है ना, धारा और उसके संगत प्रतिरोधों का गुणनफल का योगफल, जितने प्रतिरोध लगे होंगे उनके साथ जो धारा बह रही होगी उनका गुणनफल करेंगे या फिर उसको ऐड करेंगे, ये बराबर होगा किसके, तो इसमें लगे समस्त विद्युत वाहक बलों के योगफल के। तो इसमें विद्युत वाहक बल क्या है, ई वन है अब प्लस, अब इसमें धारा विपरीत थी ना, विपरीत थी ना, तो विपरीत के लिए माइनस का चिन्ह प्रयोग करेंगे तो माइनस ई टू हो जाएगा। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं इसको I one into R two, तो I one R one minus I two R two बराबर क्या हो जाएगा, E one minus E two. ये हमारा इक्वेशन बन जाएगा। इसके कहने का मतलब यही है। तो इस तरह आपको न्यूमेरिकल ऐसे सॉल्व करने के लिए आप लोग यूज करिएगा इस इक्वेशन का। समझ में आया ना ऐसे?
इसका कहने का मतलब जो धारा का दूसरा नियम है, लूप का नियम है, वोल्टेज का नियम, तो ये क्या है कि किसी बंद परिपथ में बहने वाली धारा तथा उसके लग, उसके साथ लगे संगत प्रतिरोधों का जो गुणनफल होता है, फिर और उसमें जितने प्रतिरोध लगे हुए तो उनके साथ भी तो धारा का गुणा करेंगे, फिर उनको जोड़ेंगे, और जोड़ेंगे तो किसके बराबर होगा, तो उसमें जितने विद्युत वाहक बल लगे होंगे उनके बराबर होगा। बस समझ में आई? चलिए हम बात कर लेते हैं दूसरे लूप की। तो दूसरे लूप की निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, दूसरा लूप का निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, जो हमारा दूसरा लूप है, कौन सा लूप है, सी डी ई एफ में, सी डी एफ में क्या हो जाएगा, डायरेक्ट लिखिए आप लोग, क्या हो जाएगा, यहाँ से इसमें कौन सी धारा बह रही है, देखिए यहाँ पे I one I to जा रही है ना, तो यहाँ पे I one और प्लस आई टू, यानी इधर से ये जा रही है और इधर से भी जा रहा है, यानी दोनों का डायरेक्शन सेम है, तो इसमें हम माइनस प्लस माइनस का चिन्ह यूज नहीं करेंगे क्योंकि दोनों का डायरेक्शन क्या है, सेम है, तो डायरेक्शन विपरीत रहेगी तो माइनस का यूज करेंगे, और डायरेक्शन सेम रहेगी तो प्लस ही रहेगा, ठीक है। तो इसमें क्या है, आई टू धारा है, प्रतिरोध क्या है, are to है, तो हो जाएगा I two into R two, ठीक है, प्लस इसका प्रतिरोध आर थ्री है, इसमें धारा क्या बह रही है, I one और प्लस आई टू धारा बह रही है, इसका गुणा कर देंगे, इसके संगत प्रतिरोध क्या है, आर थ्री है, ठीक है। ये बराबर किसके होगा, तो इसमें लगे विद्युत वाहक बल के योगफल के, तो इसमें विद्युत वाहक बल कितना है, एक ही है ना, ई टू, तो ये बराबर किसके हो जाएगा, ई टू के। बात समझ में आई है? तो ये हो जाएगा, ये दूसरे लूप के लिए समीकरण निकल के आ जाएगा। बात समझ में आई है? तो ये है हमारा क्या, किरचॉफ का नियम। पहला नियम क्या है, संधि, संधि का नियम या धारा का नियम, और दूसरा नियम को हम लूप का नियम या वोल्टेज का नियम कहते हैं। तो बात समझ में आई होगी। तो इसके जो इक्वेशन है, ये दो इक्वेशन और इसका इक्वेशन एक और लिखे थे ना, ये वाला, यहाँ से क्या आया था, I one plus I four, यानी संधि की तरफ जाने वाली जो धाराओं का योगफल होता है बराबर होता है संधि से दूर जाने वाली धाराओं के योगफल के, आई फाइव, यही था ना। तो ये, ये इक्वेशन और इसका ये दो इक्वेशन याद रखिएगा, और बस समझ गए आप लोग तो इसके न्यूमेरिकल को सॉल्व कर लेंगे आसानी तरीके से। बात समझ में आई है? दोनों नियम आपको समझ में आया है। जहाँ पे भी अगर ना समझ में आया तो एक बार रिवर्स करके देख लीजिएगा। इतना शॉर्ट रिविजन करके रख लीजिए। अब आगे हम लोग देखते हैं व्हीटस्टोन सेतु। चलिए हम लोग पढ़ते हैं आगे हमारा व्हीटस्टोन सेतु। व्हीटस्टोन सेतु ये देखिए काफी इंपॉर्टेंट है। व्हीटस्टोन सेतु जो ट्वेल्थ में होंगे उनके लिए तो इम्पोर्टेंट है दोनों नियम, किरचॉफ का नियम और व्हीटस्टोन सेतु का नियम। आप लोग अच्छे तरीके से उसके सिद्धांत और जो प्रूफ करने का तरीका है उसको आप लोग बढ़िया से पढ़ लीजिएगा। यहाँ पर तो हमें वो समझना नहीं है क्योंकि हमें एग्जाम देके सिर्फ उसका इंटरेस्ट एग्जाम देना है कि हम लोग एंट्री कर जाएं पॉलिटेक्निक में। तो उस यहाँ पे वो सब पूछेगा नहीं क्योंकि यहाँ पे ऑप्शनल और उसमें न्यूमेरिकल करने के लिए बस पूछेगा, ठीक है।
देखिए किरचॉफ का नियम, अरे सॉरी किरचॉफ का नियम कह रहे हैं, व्हीटस्टोन सेतु, ये भी किरचॉफ के नियम पे ही आधारित है, क्योंकि जब इसका हम लोग डेरिवेशन करेंगे तो किरचॉफ का नियम का ही क्या करेंगे, प्रयोग करके इसका डेरिवेशन होता है। तो किरचॉफ का नियम, सॉरी व्हीटस्टोन सेतु का हम क्यों यूज करते हैं, तो इसमें देखिए ये ऐसी युक्ति, युक्ति होती है, जैसे मैं चित्र बना दे रहा हूँ, इसका ऐसा होता है सिंबल, इसमें चार प्रतिरोध होते हैं जो एक आयत के क्या होते हैं, भुजाएं पे लगे होते हैं, ठीक है। इसे मान लीजिए एक ये प्रतिरोध लगा हुआ है, एक ये प्रतिरोध लगा हुआ है, एक यहाँ पे लगा हुआ है और एक यहाँ पे, और इसमें एक गैल्वेनोमीटर लगा होता है, ठीक है। तो ये हमारा है व्हीटस्टोन सेतु, इसी को बोलते हैं व्हीटस्टोन सेतु। क्या होता है, इसमें चार प्रतिरोध लगे होते हैं, ठीक है, चार प्रतिरोध लगे होते हैं, जैसे ए बी सी डी, ये हमारा आयत है, इसके चारों भुजाओं में चार प्रतिरोध लगा देते हैं और इसको एक बैटरी द्वारा जोड़ देते हैं, तो ये हमारा बन जाता है व्हीटस्टोन सेतु। इसमें से क्या होता है कि एक प्रतिरोध बॉक्स होता है, यानी ये खाली होता है, यहाँ पे आपको जिसका रेजिस्टेंस पता नहीं है जिस प्रतिरोध का, उसको वहाँ पे लगा के उसका हम प्रतिरोध पता कर सकते हैं कि यह कितने ओम का है, ठीक है। तो यह जो व्हीटस्टोन सेतु होता है चार प्रतिरोधों से बनी हुई एक युक्ति होती है, जिसके तीन प्रतिरोध की मदद से हम चौथे प्रतिरोध का मान ज्ञात कर सकते हैं कि वह कितने ओम का है, उसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जब इसकी, इससे धारा हम लोग प्रवाहित करते हैं इसमें, ठीक है, धारा निकालते हैं तो यहाँ से धारा बटेगी, यहाँ से क्या होगी, धारा बटेगी, यहाँ से आई टू, यहाँ से I one, ठीक है, फिर यहाँ पे आई हो जाएगा। तो जो धारा बटती है जब, तो क्या होता है कि इसको एक हम एडजस्ट करते हैं, संतुलन की स्थिति में लाते हैं। उस समय जो गैल्वेनोमीटर होता है कुछ नहीं बताते, यानी एकदम शून्य पे रहता है, ठीक है। उस स्थिति में क्या होता है कि जो प्रतिरोध ये पी क्यू आर एस हैं, तो जो संतुलन की स्थिति में जब हमारा व्हीटस्टोन सेतु संतुलन की स्थिति में होता है तो जो संगत प्रतिरोधों का अनुपात होता है, यानी पी अपान क्यू बराबर क्या होता है, आर अपान एस होता है, आर अपान एस। यही हमारा क्या है, व्हीटस्टोन सेतु का सिद्धांत है, पी अपान क्यू बराबर आर आर अपान एस, ठीक है। इसको प्रूफ कैसे करेंगे तो वो भी देख लेते हैं।
तो आप यही बताएँगे कि मतलब इसको जो लिखना होगा तो वो तो हमें लिखना नहीं है यहाँ पे, बस हमें समझना है, ये बस फार्मूला आपको याद रखना है। लेकिन मैं फिर भी समझा दे रहा हूँ, आप ऐसे डायग्राम बना लीजिएगा, जो लिखना होगा लिख लीजिएगा कि इसमें ए बी सी डी आयत है जिसकी भुजाओं में क्रमशः P Q R S resistance लगाए हुए हैं, ठीक है। इससे हम एक बैटरी जोड़े हुए हैं जिससे आई धारा निकल रही है। उसके बाद से ए बी भुजा में I one धारा बढ़ जा रही, बढ़ रही धारा यहाँ से, तो ए बी में I one धारा जा रही है, ए डी में आई टू धारा जा रही है, ठीक है। तो देखिए अब यहाँ पे हम लगाएँगे किरचॉफ का नियम, ठीक है। किरचॉफ के नियम से जो हमारे यहाँ पे देखिए दो लूप बन रहा है ना, एक ए बी डी ए बन रहा है और एक बी सी डी बी बन रहा है, दो लूप बन रहा है। तो हम पहले लूप में, लूप पहला लूप में निकालेंगे, जैसे लूप पहला है A B D A, A B D A में क्या होगा, कहता है कि जो हमारा किरचॉफ का नियम कहता है कि बहने वाली धारा तथा उसके लगे संगत प्रतिरोधों का जो गुणनफल होता है और उनका जो योगफल होता है उसमें लगे समस्त विद्युत वाहक बल के योगफल के बराबर होते हैं। तो इसमें तो कोई विद्युत वाहक बल लगा नहीं है, ठीक है, और इसका विद्युत वाहक शून्य होगा क्योंकि ये संतुलन की स्थिति में है। तो यहाँ से हम निकाले तो इसमें I one धारा जा रही है, प्रतिरोध क्या है, पी वन पी है, तो I one into P, ठीक है। अब देखिए यहाँ से जाएगी ये धारा I one इधर जाएगी, इस लूप में लेंगे तो मान लो I one धारा इधर जाएगी और फिर इधर आएगी तो आई टू इधर से जा रही है, I one इधर विपरीत हो जाएगी ना, तो विपरीत के लिए किसका सिंबल यूज करते हैं, माइनस का, आई टू इंटू प्रतिरोध क्या है आर बराबर क्या हो जाएगा जीरो, क्योंकि इसमें प्रतिरोध लगा नहीं है। तो यहाँ से हम पक्षांतर कर दे तो I one P बराबर क्या हो जाएगा आई टू are, इसको इक्वेशन फर्स्ट मान लेते हैं, ठीक है। उसी तरह लूप सेकेंड में निकालेंगे, लूप क्या बी सी डी बी में, ये समझाने की बात नहीं है यहाँ पे, लेकिन फिर भी मैं समझा दे रहा हूँ क्योंकि ये हमें बस इस फार्मूले से मतलब है, हमें ये डेरिवेशन नहीं पूछेगा, ठीक है, लेकिन फिर भी समझ लीजिए आप लोग। यहाँ से निकालेंगे तो देखिए यहाँ से I one धारा आ रही है और फिर इसमें आएगी तो फिर यहाँ पे विपरीत हो जाएगा ना, तो क्या हो जाएगा I one, इसके साथ क्या है क्यू माइनस क्या हो जाएगा आई टू एस बराबर क्या हो जाएगा जीरो। तो यहाँ से हो जाएगा I one Q बराबर क्या हो जाएगा आई टू एस, समीकरण नंबर क्या हो जाएगा सेकेंड। अब समीकरण फर्स्ट में भाग कर दीजिए समीकरण सेकेंड से, तो क्या हो जाएगा I one P upon I one Q बराबर क्या हो जाएगा I two R upon I two S. तो I one से I one cancel हो जाएगा, आई टू से आई टू, तो क्या आ जाएगा पी अपान क्यू बराबर क्या आ जाएगा आर अपान एस। यही हमें प्रूव करना था, यही निकालना था, यही हमारा व्हीटस्टोन सेतु का क्या है सिद्धांत है, पी अपान क्यू बराबर आर आर अपान एस, ठीक है। तो जो व्हीटस्टोन सेतु होता है इसमें चार प्रतिरोध लगे होते हैं, जिसमें से तीन प्रतिरोध की मदद से हम चौथे प्रतिरोध का मान ज्ञात कर सकते हैं, ठीक है। तो यह अज्ञात प्रतिरोध का मान ज्ञात करने के लिए व्हीटस्टोन सेतु का प्रयोग करते हैं, और ये किस पे कार्य करता है तो किरचॉफ के नियम पे ही कार्य करता है। बात समझ में आई है?
तो चलिएगा, आप लोग इस इक्वेशन को याद कर लीजिएगा, इसी पे न्यूमेरिकल सॉल्व होगा और यहीं से आपका ये लेसन समाप्त होता है, ठीक है। लेसन मतलब लेसन की थ्योरी समाप्त होता है, इसके अब हम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। बात समझ में आई है? तो चलिए रहने देते हैं इस वीडियो में इतना ही, इसके न्यूमेरिकल को सॉल्व करेंगे अगले वीडियो में। तो वीडियो पसंद आया होगा तो शेयर लाइक कर लीजिएगा और अपने दोस्तों में शेयर कर लीजिएगा, और जो लोग चैनल पर नए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके और नोटिफिकेशन का ऑप्शन ऑन कर लीजिएगा, ताकि जब भी हम लोग वीडियो अपलोड करेंगे उसके नोटिफिकेशन आपको समय से मिलते रहेंगे। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में इसके न्यूमेरिकल के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद।